Hello students, welcome here again on my channel JANKARIHITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे ACCOUNTANCY से रिलेटेड बड़ा important topic bank reconciliation statement, short में जिसको हम BRS कहते हैं, उसका सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट इससे पहले ये जो वीडियो नंबर 41 है, इससे पहले वीडियो नंबर 40 है इसी चैनल पर, वहाँ पर इसका बेसिक दिया है bank reconciliation statement का, आप उसको देख सकते हो। आज बात होगी how to prepare BRS with different type of practical problems, and I am trying to do all the practical problems with all type of balances. जो अलग-अलग टाइप के बैलेंसेस हो सकते हैं, डेबिट, क्रेडिट, कैश बुक और पासबुक के, हम उन सभी के साथ आज की जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है उनको करेंगे। आओ आगे बढ़ें। एक अलर्ट मैं हमेशा कहता हूं कि वीडियो को कंप्लीट देखो, फुल स्क्रीन करके देखो, ईयरफोन या हेडफोन को यूज करो, तभी तो आप कंप्लीट और कंटेंट आपको मिलेगा और सबसे इजीएस्ट वे में मिलेगा। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं BRS की। Bank Reconciliation Statement है क्या, आप अब तक जान चुके होंगे। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने डिटेल में थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट डाला है। मेरी फिर आपसे गुजारिश, एक बार उस वीडियो को जरूर देखें, कंटेंट बहुत आसान बन जाएगा। सिर्फ दो वीडियोस में आप पूरा जो कॉन्सेप्ट है वो ग्रैब कर पाओगे। BRS is such a statement which is prepared to reconcile the bank balances as per cash book with the balances as per bank passbook, or we can say bank statement. चाहे बैंक पासबुक को हो या बैंक स्टेटमेंट, एक ही बात है। It is a statement showing reasons or causes of difference. It is not a part of bookkeeping. It's a method or technique to reconcile cash book with passbook. By preparing BRS, if there is any error committed can be brings out. मतलब क्या है, इसको शॉर्ट वर्जन में करके देखते हैं। BRS एक स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट ध्यान रखो, इसका कोई फिक्स Format नहीं होता, जैसे इजी लगे वैसे कर सकते हैं। जो कैश बुक के बैंक बैलेंस को पासबुक के बैंक बैलेंस के साथ मिलान करने के लिए बनाई जाती है, उसका रिकंसाइल करने के लिए मिलाई जा, बनाई जाती है, क्योंकि दोनों में डिफरेंस हो सकता है। एक ऐसी स्टेटमेंट है जिसमें हम वो सारे कारण बताएंगे जिसके कारण वो डिफरेंस आया है। ये बुक कीपिंग का पार्ट नहीं है। बुक कीपिंग के पार्ट का मतलब यहाँ कोई डेबिट क्रेडिट के वो रूल नहीं लगने वाले जो हम पहले प्रिंसिपल्स करते आए हैं। It's a just technique, किसी भी तरह से कैश बुक और पासबुक को रिकंसाइल कर लेना है। हमने वो सारी गलतियां ढूंढ लेनी है जिसके कारण हमें BRS बनानी पड़ी। समझ लग गई मेरी बात? यस, ये है आपकी जानकारी के लिए मैंने यहाँ पर एक ही बिजनेस हाउस की कैश बुक और दूसरी पासबुक दिखाई है। जब भी आज के क्वेश्चन में कैश बुक की बात करूंगा, डियर स्टूडेंट एक बात याद रखना, Single column cash book, double column या ट्रिपल कॉलम, कोई भी कैश बुक में जब हम BRS की बात कर रहे हैं तो सिर्फ बैंक कॉलम की बात कर रहे हैं। ये जो कैश बुक दी है ये बैंक कॉलम है, ये अमाउंट के कॉलम दोनों बैंक कॉलम है, ये ध्यान रखना, बैंक कॉलम दिए गए हैं सिर्फ इसमें। कैश बुक की जो डेबिट साइड होती है वो रिसीट साइड है, क्रेडिट साइड पेमेंट साइड। ये है पासबुक सेम बिजनेसमैन की। इसमें ध्यान रखना डेबिट और क्रेडिट रिवर्स है। बैंक की पासबुक में, बैंक में जब भी कोई कस्टमर पैसे ऐड करवाता है वहां ऐड होते हैं, उसके अकाउंट में जुड़ रहे होते हैं, मतलब किसी ने पैसे डिपॉजिट करवाए तो उस हालत में बैंक उस व्यक्ति के अकाउंट को उस अमाउंट के साथ क्रेडिट करता चला जाता है डिपॉजिट्स के साथ। और जब भी बैंक में से विड्रॉल किया जाता है, पैसे निकाले जाते हैं, तो बैंक उस व्यक्ति के अकाउंट को पासबुक में डेबिट कर देता है। ध्यान रखो ये। अब जैसे मैं यहां दिखाता हूं, बैंक में 2 जनवरी को चालीस हजार रुपये डिपॉजिट करवाए तो बैलेंस हो गया चालीस हजार, क्रेडिट किया इसका मतलब चालीस हजार के साथ। क्रेडिट क्यों करता है वैसे भी सोचने की बात है, जब भी कोई कस्टमर बैंक में पैसे जमा करवाएगा वो वैसे तो नहीं करवाएगा, वापस लेगा भी अपने, तो जो कस्टमर है वो बैंक का क्रेडिटर बनता चला जाता है जितने जितने वो पैसे जमा करवाता है, इसलिए बैंक उसको क्रेडिट करता है। और जब क्रेडिट कम होता है, कम कब होता होगा, जब पैसे विड्रा किए जाते हैं तो बैंक उसको उस अमाउंट के साथ डेबिट कर देता है। ये ध्यान रखना, ये रिवर्स है कैश बुक और पासबुक में। कैश बुक में डेबिट साइड का मतलब डिपॉजिट करवाना, बैंक में जब पैसे जमा हो रहे हैं, क्रेडिट साइड का मतलब पेमेंट है कैश बुक का मतलब। अब दोनों ध्यान रखो, कैश बुक और पासबुक। कैश बुक सारी बनाई, उसका बैलेंस आया थर्टी थ्री थाउजेंड, पासबुक का जो बैलेंस आ रहा है लास्ट में thirty nine thousand nine hundred thirty, ये दोनों सेम होने चाहिए थे, एक ही बिजनेसमैन की है, क्योंकि ये भी कैश बुक में बैंक अकाउंट है, ये भी बैंक से तैयार की गई पासबुक है, सेम होने चाहिए, बट डिफरेंस है। डिफरेंस क्यों है, बहुत से रीजंस होते हैं, कुछ एंट्रीज कैश बुक में है, कुछ पास में नहीं, कुछ कहीं अमाउंट गलत हो गया, कोई पासबुक में है कैश बुक में नहीं, बहुत से रीजंस होते हैं। इसके रिगार्डिंग इससे पहले की वीडियो में थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो BRS का, कि इन दोनों में डिफरेंस के कारण क्या होते हैं। आप मैं फिर कह रहा हूं उस वीडियो को जरूर देखें। आओ आगे बढ़ते हैं। आप BRS के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट बातें। कैश बुक के डेबिट बैलेंस का मतलब पॉजिटिव बैलेंस होता है और पासबुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब भी पॉजिटिव बैलेंस होता है। इसका मतलब ये दोनों सेम बात है। Debit balance of cash book और क्रेडिट बैलेंस ऑफ पासबुक दोनों का मतलब सेम होता है। This means customer have some money as deposit in bank. अब दूसरी बात करें, कैश बुक के क्रेडिट बैलेंस का मतलब और पासबुक के डेबिट बैलेंस का मतलब भी सेम होता है। दोनों का मतलब नेगेटिव बैलेंस है, अनफेवरेबल बैलेंस है, या जिसको हम ACCOUNTANCY की भाषा में कहते हैं ओवरड्राफ्ट है, ओवरड्रान है, बैंक से ज्यादा पैसा निकाल लिया, क्योंकि बिजनेसमैन ऐसा करंट अकाउंट में निकाल सकते हैं।
BRS को करना कैसे है, बनानी कैसे है Bank Reconciliation Statement. इसको बनाने के दो ही ढंग हो सकते हैं, या तो इसको कैश बुक के बैलेंस के साथ शुरू किया जाए या इसको पासबुक के बैलेंस के साथ शुरू किया जाए, क्योंकि दोनों को हमने मिलान करना है। BRS को जो क्वेश्चन में बैलेंस दिया उसके साथ शुरू कर लेते हैं। BRS can be started with cash book. अगर कैश बुक के बैलेंस से शुरू करेंगे, कैश बुक के बैलेंस का मतलब कैश बुक में बैंक कॉलम का बैलेंस की बात कर रहा हूं मैं, तो ये ध्यान रखना कैश कॉलम की बात नहीं कर रहा हूं। और जब रिकंसिलेशन तैयार हो जाएगी तो हमें पासबुक का बैलेंस मिल जाएगा। सेकंड चांस ये भी हो सकता है, BRS can be started with passbook balance. BRS को हम पासबुक के बैलेंस के साथ शुरू कर सकते हैं और जब रिकंसाइल कर लेते हैं, सारी गलतियों का मिलान कर लेते हैं, then we can get cash cash book balance. तो कैश बुक बैलेंस को हम अटेन कर सकते हैं। ध्यान रखना ये। How to make BRS, BRS बनानी कैसे है, बहुत सिंपल टेक्निक बताऊंगा मैं आपको। बुक्स में बहुत डिफिकल्ट टेक्निक्स होती हैं, बड़ी सिंपल सी टेक्निक बताऊंगा, क्योंकि ये एक टेक्निक है, ये कोई फिक्स Format नहीं है कि ऐसे ही बनानी पड़ेगी, डिफर हो सकती है ये। BRS बनाने की जो टेक्निक है, ये ध्यान रखना, ये बुक कीपिंग का हिस्सा तो नहीं है। एक यूनिक टेक्निक बनाता हूं। Assume yourself as whose balance is given. अपने आप को वो मान लो जिसका बैलेंस क्वेश्चन में दिया गया है। इसका मतलब क्या बना, मान लो क्वेश्चन में कैश बुक का बैलेंस दिया गया, कैश बुक का मतलब बैंक कॉलम, तो उसको तैयार कौन करता है, बिजनेसमैन, तो अपने आप को बिजनेसमैन मान लो। Means if the balance of cash book is given, assume yourself as a businessman. दूसरी तरफ देखें, if the balance of passbook is given, अगर क्वेश्चन में पासबुक का बैलेंस दिया गया, if the balance of passbook is given, assume yourself as bank, क्योंकि पासबुक को बैंक तैयार करता है तो खुद को बैंक मान लो। पहला नियम तो ये है भी इसको शुरू करने का। दूसरा, जब हम ये मान लेते हैं कि हम बिजनेसमैन हैं या हम बैंक हैं, ये हम पे डिपेंड नहीं करता, ये बैलेंस पे डिपेंड करेगा जो बैलेंस दिया गया होगा, कि हमने अपने को बिजनेसमैन मानना है या बैंक मानना है। After that assumption to reconcile both cash book and passbook, one thing must be clear to you that whatever you are assumed yourself, you will change only yourself. You don't have any right to change other. साधारण बताता हूं मैं आपको, आपने आपको जो भी मान लिया बिजनेसमैन या बैंक, बैलेंस के अकॉर्डिंगली, तो आपको सिर्फ खुद को चेंज करने का राइट है, दूसरे को नहीं। अगर आप बिजनेसमैन मान रहे हो तो बिजनेसमैन को ही चेंज कर सकते हो आप, बैंक को नहीं कर सकते। अगर आप खुद को बैंक माना है, क्योंकि बैंक का बैलेंस दिया होगा पासबुक का, तो आप एज ए बैंक खुद को चेंज करोगे, बिजनेसमैन को नहीं। दूसरे को चेंज करने का राइट नहीं है। इसमें हमने ये नहीं सोचना होता कि उसने गलत किया उसने ठीक किया, हमने दूसरे के अकॉर्डिंगली खुद को, खुद के बैलेंस को प्लस या माइनस करना है बस। खुद का बैलेंस का मतलब जो हम खुद को मान रहे हैं कैश बुक का बैलेंस या पासबुक का, बैंक मान रहे हैं खुद को या बिजनेसमैन मान रहे हैं।
दूसरा पॉजिटिव और फेवरेबल बैलेंस आपको मैंने बता दिया, डेबिट बैलेंस कैश बुक का और क्रेडिट बैलेंस पासबुक का, ये पॉजिटिव और फेवरेबल बैलेंस होते हैं, इनको पॉजिटिव बैलेंस कहते हैं। इसी तरह से नेगेटिव और अनफेवरेबल बैलेंस जिसको ओवरड्राफ्ट भी कहते हैं, ये कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस होता है या पासबुक का डेबिट बैलेंस। ध्यान रखना ये ओवरड्राफ्ट क्या होता है। BRS की ये जो टेक्निक हम अपनाएंगे, खुद को मान लो, खुद को चेंज कर लो दूसरे के अकॉर्डिंगली, उसको हम एडलेस मेथड या प्लस माइनस मेथड कहते हैं। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आप न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में पहुंच रहे हैं। BRS बनाओ ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019। पहली ट्रांजैक्शन में पढ़ रहा हूं, balance as per cash book bank column on thirty first December 2019 8000। Cash book की बैंक कॉलम का बैलेंस है, ध्यान रखना ये। अगर यहाँ डेबिट या क्रेडिट कैश बुक या पासबुक का बैलेंस ना लिखा हुआ हो, जैसे यहाँ नहीं लिखा, तो हम उसको फेवरेबल बैलेंस मानेंगे। कैश बुक का फेवरेबल बैलेंस होता है डेबिट बैलेंस और पासबुक का होता है क्रेडिट बैलेंस, और ये पॉजिटिव होता है, ध्यान रखना ये। बाकी आगे हम देख रहे हैं कि BRS अब बनानी कैसे है। यस स्टूडेंट्स, इससे पहले की वीडियो में मैंने न्यूमेरिकल क्वेश्चन करवाया था, आज फिर आगे बढ़ रहे हैं। आप BRS सबसे पहले ऊपर लिखते हैं ऐसे BRS bank reconciliation statement as on date लिखनी होती है यहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली। पर्टिकुलर्स प्लस माइनस, ये Format बन गया इसका। सबसे पहले balance as per cash book दिया गया था, balance as per cash book debit balance है, नहीं लिखा इसका मतलब पॉजिटिव बैलेंस होता है। कैश बुक का पॉजिटिव बैलेंस डेबिट होता है, 8000 पॉजिटिव बैलेंस पॉजिटिव साइड पे आ गया, प्लस साइड। ओके, सबसे इजी मेथड बता रहा हूं मैं आपको, बेस्ट टेक्निक है ये। सेकंड, बुक से थोड़ा हटके है rather, cheques paid into bank but not deposited before thirty first December 2019 5000। Cheque bank में जमा करने के लिए भेजे पर बैंक में जमा नहीं हुए, डिपॉजिट नहीं हुए थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। बाद में हो, हमने उससे कुछ नहीं लेना, हमने थर्टी फर्स्ट दिसंबर की कंडीशन देखनी है जब BRS बना रहे हैं। अब कैश बुक का बैलेंस था, हम बिजनेसमैन है, चेक बैंक में हमने डिपॉजिट करने के लिए भेजे तो हमने कैश बुक में उसको ऐड कर लिया बैंक के बैलेंस में, क्योंकि जमा होंगे ये सोच के, पर बैंक में ऐड नहीं हुए, बैंक का बैलेंस कम है। अब हमने खुद को ही चेंज करना है, बैंक को नहीं कर सकते, तो क्योंकि हम ऐड कर चुके थे, बैंक के बराबर आने के लिए हम अपने बैलेंस को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे जी, लेस। समझ लगा। Second, cheques issued but not presented by customer till thirty first December 2019 rupees three thousand. Cheque as a businessman हमने जारी किए, पर जिनको हमने चेक दिए काट के भी पैसे ले लेना, उन्होंने बैंक में पेश ही नहीं किए कस्टमर ने, अभी वो बैंक में पैसे लेने नहीं गए, क्योंकि चेक की डेट होती है 3 महीने 6 महीने, तब ले सकता है कस्टमर, वो बैंक में पैसे लेने नहीं गया। तो सोचो क्या होगा, हम बिजनेसमैन हैं, जब हमने चेक जारी किए हमने कैश बुक में से पेमेंट साइड करके चेक का जितना अमाउंट था वो लिख दिया, बैलेंस कम कर लिया।
पर बैंक में तो कम नहीं ना हुआ क्योंकि कस्टमर वहाँ गए नहीं, बैंक का बैलेंस तो बढ़ा हुआ है तो हम भी बढ़ा लेंगे। That is why I have added this plus cheque issued but not presented for payment. Fourth, bank charges rupees five hundred. जब किसी ट्रांजेक्शन के साथ कुछ ज्यादा डिटेल ना लिखी हो, इसका मतलब जिसकी बुक में भी है सिर्फ उस तरफ ही हुई है, दूसरी तरफ नहीं हुई। बैंक ने चार्जेस काट लिए 500, बैंक ने कस्टमर का बैलेंस कम कर दिया। अब हम कस्टमर हैं, बिजनेसमैन हैं, क्योंकि कैश बुक के बैलेंस के साथ क्वेश्चन कर रहे हैं। बैंक कम हो चुका है तो हम भी कम हो जाएँगे, कम का मतलब माइनस, नेगेटिव कर दिया इसको 500 के साथ। समझ लगा? Cheque directly deposited by customer in bank, कुछ कस्टमर ने सीधे बैंक में पैसे जमा करवा दिए तो बैंक का बैलेंस बढ़ गया, तो हम भी बढ़ा देंगे। बढ़ाने का मतलब प्लस, कम करने का मतलब माइनस होता है। 700 cheques directly deposited by customer in the bank, statement ऐसे लिखी 700 प्लस। अब इसकी बैलेंसिंग कैसे करते हैं स्टूडेंट, आराम से देखो। सबसे पहले हम साफ दिख रहा है कि डेबिट साइड का टोटल ज्यादा है, इनका टोटल क्या 11,700 आ गया। क्रेडिट साइड का टोटल है 5,500, ये दोनों को ऐड किया, डिफरेंस यहाँ पे लिखा six thousand two six thousand two hundred आ गया। इसके बाद इसका टोटल कर दिया, दोनों तरफ का टोटल बराबर। क्योंकि क्वेश्चन कैश बुक के बैलेंस से शुरू हुआ था, लास्ट में पासबुक का बैलेंस आएगा, बैलेंस एज पर पासबुक। अब यहाँ आके थोड़ा आराम से सोचो, कैश बुक का बैलेंस था स्टार्टिंग में, पासबुक का आ गया। पासबुक का डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट? एक बात बता दूँ, जब प्लस साइड का टोटल ज्यादा होता है, जैसे यहाँ पर प्लस साइड का टोटल ज्यादा है, तो ये फेवरेबल बैलेंस होता है। फेवरेबल बैलेंस क्योंकि कैश बुक का डेबिट होता है, पासबुक का वो क्रेडिट बैलेंस होता है, इसलिए यहाँ पे हमने क्रेडिट लिख दिया, balance as per passbook credit balance 6200, दोनों साइड का टोटल किया, that is bank reconciliation statement. समझ लगी बात? एक बात और बताता हूं, बुक्स में एक ये वाली टेक्निक होती है, इस टेक्निक को भी सीखो जो मैं यहाँ पर दिखा रहा हूं, सेम क्वेश्चन है, सुन लो पहले ध्यान से। वो टेक्निक होती क्या है कि क्वेश्चन में हमें जो भी बैलेंस दिया गया है कैश बुक का या पासबुक का, फेवरेबल या अनफेवरेबल, हमने उन सभी आइटम्स को उस बैलेंस में ऐड कर देना है, एक ही साथ सारी ऐड कर देंगे आइटम्स बीच में इसमें से ढूंढ के, जिस आइटम्स के साथ जिस ट्रांजैक्शन के कारण वो बैलेंस बढ़ना है और ज्यादा बढ़ेगा वो बैलेंस, और जिन आइटम्स के कारण वो बैलेंस कम होगा उन सभी आइटम्स को हम लेस कर देते हैं एक साथ इकट्ठी करके। जैसे यहाँ पर मैंने वो टेक्निक अपनाई है आपकी सुविधा के लिए, ताकि आप बुक के साथ कंफ्यूज ना हो। बेस्ट टेक्निक वही है जो मैंने बताई थी, वही क्वेश्चन है जो मैंने पहले किया, balance as per cash book, positive balance है डेबिट साइड, नेगेटिव होता तो माइनस साइड, वो ओवरड्राफ्ट होता है।
सेम है जी, ये दोनों आइटम जो हैं ये बैलेंस को एडिशन कर रही हैं, बढ़ा रही हैं, तो हमने ऐड कर दिया। किस बैलेंस को एडिशन कर रही हैं? कैश बुक के डेबिट बैलेंस को। ये दोनों आइटम्स कैश बुक के डेबिट बैलेंस को कम कर रही हैं तो इनको लेस कर दिया। एग्जाम्पल लेते हैं कैसे कम कर रही हैं कैसे ज्यादा। जैसे पहली है ऐड वाली, cheque issued but not presented for payment. Cash book का बैलेंस है, हम बिजनेसमैन हैं, हमने चेक इशू कर दिए पर कस्टमर वहां पर पेमेंट लेने के लिए नहीं गया, बैंक में बैलेंस बढ़ा हुआ है, तो जब हम भी बढ़ाएंगे तो हमारा डेबिट बैलेंस और बढ़ जाएगा, इसी कारण कर दिया यहाँ पे ऐड। इसी तरह से मान लो लेस वाली की आइटम कोई भी ले लें, बैंक चार्जेस, बैंक ने खर्चा काट लिया भी, बैंक का बैलेंस कम है, हम कस्टमर हैं क्योंकि कैश बुक का बैलेंस है, बिजनेसमैन है, तो हम भी अपना बैलेंस कम करेंगे। जब हम बैलेंस कम करेंगे तो कैश बुक का जो डेबिट बैलेंस है वो कम हो जाएगा, तो उसको हम लेस में शामिल कर लिया। इसी ढंग से हर ट्रांजैक्शन को हम ऐसे भी डाइवर्सिफाई करके अलग-अलग दिखा सकते हैं। ऐड लेस मेथड ये होता है, ध्यान रखना। ये बैलेंस जो हमारी बुक्स में लिखने को देखने को मिलता है, बट जो मैंने टेक्निक बनवाई वो बेस्ट एंड इजी वे होता है, जो मैंने इससे पहले बताई थी। आगे के क्वेश्चन में उसी टेक्निक से करवाऊंगा। नीचे वही आ गया बैलेंस एज पर पासबुक, वही टोटल किया हमने। ध्यान से देखो डेबिट साइड का टोटल आ गया, क्रेडिट साइड में वो डिफरेंस डाला, क्योंकि पॉजिटिव बैलेंस ज्यादा है इसलिए क्रेडिट बैलेंस हो गया, फेवरेबल बैलेंस होता है पासबुक का क्रेडिट बैलेंस। स्टूडेंट आगे एक क्वेश्चन और करते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में वही ऊपर दिया हुआ है prepare BRS on thirty first December two thousand eighteen, overdraft और cash balance as per cash book. Cash book के बैंक कॉलम के अकॉर्डिंगली ओवरड्राफ्ट है, क्रेडिट बैलेंस है, कैश बुक का क्रेडिट बैलेंस ओवरड्राफ्ट, ये क्या होता है? अनफेवरेबल नेगेटिव बैलेंस है, तो इसको माइनस साइड दिखा के शुरू करेंगे, बाकी आगे देखते हैं, सारी ट्रांजैक्शन है तभी तभी पढ़ेंगे हम और उसमें दिखाते हैं। तो ध्यान से देखो, balance as per cash book credit है या ओवरड्राफ्ट है, नेगेटिव साइड से शुरू हो गया नाइन थाउजेंड। आगे क्वेश्चन में पहली एंट्री क्या है, सेकंड वाली, ध्यान से देखो, चेक्स। अब क्वेश्चन में कैश बुक का बैलेंस है तो हम बिजनेसमैन है, हमने खुद को चेंज करना है, जो टेक्निक मैंने आपको समझाई उसके अकॉर्डिंगली देखो। Cheques paid into bank but not deposited before thirty first December. Cheque bank में जमा होने के लिए हमने भेजे, क्योंकि कैश बुक का बैलेंस है तो हम बिजनेसमैन है, अपने आप को बिजनेसमैन मान के चलो, हमने भेजे तो हमने अपना बैलेंस ऐड कर लिया, बढ़ा लिया, पर बैंक में डिपॉजिट नहीं हुए थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक, तो हम भी अपना बैलेंस कम कर देंगे क्योंकि बैंक में बैलेंस कम है, हमने कम कर दिया। Cheques paid but not deposited till date four thousand. Next one, cheque issued but not presented by customer till thirty first December two thousand eighteen two thousand. अब हमने चेक इशू किए, किसी कस्टमर को चेक कट कर दे दिया।
ये था कि कस्टमर बैंक में से पैसे निकलवा लेगा, पर वो बैंक में गया नहीं अभी तक, बाद में निकालता होगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक नहीं गया। अब बैंक का बैलेंस, जब हमने किसी को इशू किया तो हमने अपना बैलेंस कम कर लिया, पर बैंक में तो कम नहीं हुआ, बैंक का बैलेंस तो इंक्रीज है, बढ़ा हुआ है, तो हम भी बढ़ा लेंगे अपने बैलेंस को 2000 प्लस, बढ़ाने का मतलब plus. Next one, bank charges debited by bank. Bank ने बैंक चार्जेस डेबिट कर दिए, डेबिट करने का मतलब कम कर दिया बैलेंस। बैंक जब भी डेबिट करता है तो बैलेंस कम हो जाता है बिजनेसमैन का, जब भी क्रेडिट करता है तो बढ़ जाता है। बैंक ने डेबिट किया, बैंक ने बैलेंस कम कर दिया, तो हम भी कम कर देंगे बैंक चार्जेस के साथ फोर, फोर हंड्रेड। फिफ्थ है bank cheques directly deposited by customer in the bank. Customer ने सीधे बैंक में चेक जमा करवा दिए तो बैंक का बैलेंस बढ़ गया, हम भी बढ़ा देंगे। Cheques directly deposited by customer in the bank, ये लिख के यहाँ पर 400 प्लस, बढ़ाएंगे तो प्लस, कम करेंगे तो माइनस साइड दिखाना है, जो मेरे वाली टेक्निक मैं आपको समझा रहा हूँ। Interest on overdraft debited by bank 700, bank ने ओवरड्राफ्ट पर इंटरेस्ट डेबिट किया, मींस बैलेंस कम कर दिया अभी बैंक में, क्योंकि उसने ओवरड्राफ्ट पर ब्याज लिया। 700 से कम किया, इसका मतलब कैश बुक में नहीं हुआ, तो हम भी कम कर देंगे 700 के साथ। Interest charged by bank 700 लिखा और नेगेटिव साइड की। अब इसकी बैलेंसिंग की, क्रेडिट साइड का टोटल है 14,100, डेबिट साइड का टोटल है 2400, वो कम है, माइनस वाला ज्यादा है, तो यहाँ बैलेंस आ गया 11,700, ये नेगेटिव बैलेंस है अभी। क्वेश्चन पास कैश बुक के बैलेंस के साथ शुरू हुआ था, लास्ट में आएगा पासबुक का बैलेंस, बैलेंस है पर पासबुक। यहाँ मैंने क्रेडिट लिख दिया, क्या ये ठीक है? नो, इट्स टोटली रॉन्ग। यहाँ पे डेबिट होना चाहिए, ध्यान रखो। क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव बैलेंस है, पासबुक का नेगेटिव बैलेंस डेबिट होता है हमेशा, जिसको हम ओवरड्राफ्ट कहते हैं। नेगेटिव क्यों है? क्योंकि माइनस साइड का टोटल ज्यादा है। समझ लगी टेक्निक? तो स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। From the following particulars prepare bank reconciliation. एक और क्वेश्चन, एक 4 स्टार प्राइवेट लिमिटेड है, bank overdraft as per bank statement दिया। अब हम बैंक मानेंगे अपने आप को। पिछले दोनों क्वेश्चन जो मैंने आज किए उसमें बिजनेसमैन मान रहे हैं क्योंकि कैश बुक का बैलेंस था। अब यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली बैंक का पासबुक का बैलेंस है ये, तो हम अपने आप को बैंक मानेंगे। आगे क्वेश्चन करते हैं डायरेक्टली, ये सारी ट्रांजैक्शन है वहां पर मैं दिखाऊंगा आपको क्या क्या है। सबसे पहले bank reconciliation statement as on thirty first August 2016, balance as per passbook debit और ओवरड्राफ्ट एक ही बात होती है। ओवरड्राफ्ट बैलेंस था 17,000, नेगेटिव बैलेंस होता है तो नेगेटिव साइड में हमने 17,000 दिखा दिया।
इसके बाद देखो, cheque issued but not encashed during August 2200। Cheque issue किए कस्टमर ने तो उसने अपना बैलेंस कम कर लिया, समझ लगा। पर कस्टमर हमारे पास, हम कौन है अब, बैंक है, क्योंकि पासबुक का बैलेंस है। ध्यान रखो पासबुक का बैलेंस है तो हमने बैंक मानना है। कस्टमर हमारे पास नहीं आए, हमारा बैलेंस तो बढ़ा हुआ है ना, पर कस्टमर ने कम कर दिया। अब हम खुद को ही बदलेंगे क्योंकि हम बैंक है तो हम भी अपना बैलेंस कम कर लेंगे। कम का मतलब माइनस बाईस सौ। Next, interest dividend on shares collected by banker rupees two thousand three hundred. Bank ने तेईस सौ रुपए शेयर्स का जो डिविडेंड होता था, लाभ अंश होता है इसको, शेयर्स का जो प्रॉफिट का हिस्सा मिलता है उसको डिविडेंड कहते हैं। बैंक ने कलेक्ट करके उसके बैलेंस में अकाउंट में जमा कर दिया कस्टमर के। अब कस्टमर तो नहीं, नहीं किया, यहाँ लिखा हुआ नहीं है भी, उसने भी कर लिया, तो ये डिफरेंस का कारण बन गया। क्योंकि कस्टमर ने नहीं किया अपने अकाउंट में जमा, उसको डिपॉजिट नहीं किया, तो कस्टमर का बैलेंस कम है, हम भी कम कर देंगे क्योंकि हम बैंक हैं। Dividend collected by bank 2300 minus. Next one, fourth, cheques interest third है, interest charged by bank recovered twice, recorded twice in the cash book. ध्यान से, नई एंट्री है ये, नया ट्रांजैक्शन है एक डिफरेंस का कारण। बैंक ने इंटरेस्ट चार्ज किया, कैश बुक में भी लिख लिया, पासबुक में भी, पर कैश बुक में रिकॉर्डेड ट्वाइस का मतलब दो बार लिख दिया। कैश बुक में दो बार कोई खर्चा लिख दिया तो वो बैलेंस एक बार ज्यादा कम हो गया, एक बार तो होना ही होना था, लेकिन उसमें दो बार जब लिख दिया तो एक बार और ज्यादा कम हो गया। वहाँ कम हुआ तो हम भी कम कर देंगे, लिखा वही interest charge recorded twice in cash book 500 हमने भी कम कर लिया जी एक बार। हमने इसमें कोई ठीक गलत नहीं करना होता, सिर्फ उसके साथ मिलान करना है। Fourth, cheques deposit as per bank statement not entered in cash book. Cheque bank statement के अकॉर्डिंगली कैश बुक में हमने जमा कर दिए। ध्यान से, जब चेक जमा किए चौंतीस सौ रुपए के, cheque deposited as per bank statement not entered in cash book, पर कैश बुक में एंट्री नहीं की, बैंक में जमा हो गए, बैंक का बैलेंस बढ़ गया, पर कैश बुक बिजनेसमैन ने नहीं बढ़ाया था, तो हम भी कम कर देंगे क्योंकि हम बैंक है, अपने आप को बैंक मान के चल रहे हैं, पासबुक का बैलेंस है। Credit side of bank column in cash book cast short one thousand. Bank column की जो क्रेडिट साइड थी उसमें वन थाउजेंड रुपीज कम दिखाए। कैश बुक की क्रेडिट साइड में पेमेंट होता है, पेमेंट अगर कम दिखाओगे तो बैलेंस बढ़ जाएगा ना अपने आप, जब कहीं खर्चा कम दिखाओगे तो बिजनेसमैन का बैलेंस बढ़ा हुआ है तो हम भी बढ़ा देंगे। Credit side of cash book cast short लिख के, रीजन वही लिखा one thousand plus.
नेक्स्ट है club dues paid by bank as per standing instructions not recorded in cash book. Bank को इंस्ट्रक्शन दी थी कस्टमर ने कि उसके क्लब की कोई फीस होगी उसको वो पे कर दे, बैंक ने पे कर दिए, बैंक ने बैलेंस कम कर लिया पर कस्टमर ने रिकॉर्ड नहीं किया, कस्टमर का बैलेंस बढ़ा हुआ है तो हम भी बढ़ा देंगे जी। Club dues paid by bank, ये देखो पॉजिटिव साइड में 1200। क्लब ड्यूज पेड, आगे है uncredited cheques due to outstation. Uncredited cheques का मतलब जो चेक बैंक में जमा होने के लिए भेजे, क्रेडिट होने के लिए भेजे, पर क्रेडिट नहीं हुए अभी तक इकतीस दिसंबर तक, क्योंकि आउट स्टेशन चेक थे, बाहर के किसी शहर के चेक थे, कुछ टाइम ले लेते हैं ऐसे चेक। तो ऐसे ध्यान से सोचो, जब आउट स्टेशन चेक जमा होने के लिए भेजे तो बिजनेसमैन ने अपना बैलेंस बढ़ा लिया, हमने नहीं बढ़ाया, हम बैंक हैं तो अब हम बढ़ा देंगे क्योंकि हमने खुद को ही चेंज करना है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। उसी ढंग से आप बैलेंस करेंगे, क्रेडिट साइड का टोटल आ गया 25,400, डेबिट साइड का टोटल कम है सिर्फ 6100 है, बाकी बैलेंस निकाला 19,300, balance as per cash book आ गया क्योंकि पासबुक से शुरू हुआ था क्वेश्चन, कहां पर पहुंच गया कैश बुक का। नेगेटिव बैलेंस है क्योंकि माइनस साइड का ज्यादा है, दैट इज क्रेडिट बैलेंस होता है कैश बुक का, या इसको हम ओवरड्राफ्ट भी कहते हैं। समझ लगा स्टूडेंट? अब ध्यान से देखो मेरी बात, अगर ये एडलेस मेथड होता तो क्या होना था, ध्यान से सोचो। ये ओवरड्राफ्ट बैलेंस है नेगेटिव, जो जो आइटम्स यहाँ पे माइनस साइड में आ रही हैं ये इसमें ऐड हो जाती बस, क्योंकि इन सभी आइटम ने ओवरड्राफ्ट और इंक्रीज कर दिया, और इन सभी आइटम्स जो कि प्लस साइड आए हैं इन सभी के कारण ओवरड्राफ्ट का बैलेंस कम हुआ, तो इनको हम लेस कर देंगे। ये होता है एडलेस मेथड, जैसे मैं आगे दिखा रहा हूं, ये क्वेश्चन किया हुआ है ऐसे ही। इसे देखो, ये देखो, ये जो चारों आइटम थी इन सबको ऐड कर दिया, इकट्ठी किया, इन सभी को हमने ऐड किया, इनका टोटल बन गया 8400 और ओवरड्राफ्ट में ऐड हो गया तो ओवरड्राफ्ट 17,000 से बढ़कर 25,400 हो गया। अब इन तीन आइटम के कारण जो प्लस साइड में थी, क्योंकि ओवरड्राफ्ट नेगेटिव बैलेंस होता है, जो प्लस साइड में आई ओवरड्राफ्ट कम हो गया। कम होने का मतलब क्या हुआ, इनका टोटल किया 6100 आ गया, ओवरड्राफ्ट 25,400 बन रहा था, 6100 उसमें से माइनस किए तो बैलेंस कितना रह गया 19,300। ये हो गया balance as per cash book, credit या ओवरड्राफ्ट बैलेंस आ गया। समझ लगा? क्लियर? ये इस ढंग से होता है बुक्स में, आप ऐसे भी कर सकते हो जैसे आपको कंपैरेटिवली अच्छा। स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन जल्दी जल्दी, टाइम काफी हो चुका है। बैलेंस दिया गया है कैश बुक में अतुल की 31 दिसंबर को। It found that 3 cheques 2000, 5000 and 8000 deposited during the month of December were not credited in the passbook. तीन चेक हैं भी इकट्ठे।
सबसे पहले बैलेंस दिया हुआ है चालीस हजार पे, balance as per cash book, कुछ नहीं लिखा तो पॉजिटिव बैलेंस है चालीस हजार, प्लस साइड में आ गया, बाकी सारा परफॉर्मा वैसे। ध्यान से देखो तीन चेक हैं दो हजार, पांच हजार, आठ हजार के चेक। अब कैश बुक का बैलेंस, हम बिजनेसमैन है, तीन चेक बैंक में डिपॉजिट होने भेजे पर बैंक ने बढ़ाए, डिपॉजिट नहीं किए, बैंक का बैलेंस कम है, हम खुद को चेंज कर लेंगे, हम भी अपना बैलेंस कम कर देंगे fifteen thousand. Next one, two cheques rupees seven thousand, eight thousand issued on thirty December twenty eight were not presented for payment till third January two thousand fourteen. दो चेक इशू किए, हमने बैलेंस कम कर दिया पंद्रह हजार से, पर वो कस्टमर जिनको हमने चेक दिए थे वो पेमेंट के लिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक नहीं आए, तीन जनवरी को आए होंगे, हमने उससे कुछ नहीं लेना, हमने इकतीस दिसंबर देखना है। जब हमने चेक इशू किए थे तो हमने बैलेंस कम कर दिया था, बैंक का बैलेंस कम नहीं हुआ, बैंक के बराबर आने के लिए हम क्या कर देंगे, अपने बैलेंस को प्लस कर देंगे, बढ़ा देंगे। Next one, in addition to it bank had credited Atul for three hundred twenty five as interest. Bank ने तीन सौ पच्चीस के साथ अतुल के बैंक अकाउंट को क्रेडिट कर दिया, क्रेडिट मींस जमा कर दिए पैसे उसके अकाउंट में। बैंक बढ़ गया तो हम भी बढ़ा देंगे जी, क्योंकि हम बिजनेसमैन है अपने आप को, क्यों कैश बुक का बैलेंस है, इंटरेस्ट क्रेडिटेड बाय बैंक तीन सौ पच्चीस प्लस हो गया। Next one, and debited him with rupees fifty as bank charges, और पचास रुपए बैंक चार्जेस के साथ डेबिट कर दिया। समझ लगा मेरी बात? जब उसने डेबिट कर दिया तो बैंक ने बैलेंस कम किया तो हम भी कम कर देंगे। For which there are no corresponding entries in the cash book. इन, इन दोनों के रिगार्डिंग ये मैं आपको बता चुका हूँ, नहीं भी लिखे तो हम मान के चलते हैं कि कैश बुक में एंट्री नहीं हुई। वैसे यहाँ पे क्लियर कर दिया कि ये एंट्रीज कैश बुक में नहीं हुई थी, इंटरेस्ट वाली और बैंक चार्ज वाली। अब इसका बैलेंस करेंगे, डेबिट साइड का टोटल किया, क्रेडिट साइड का टोटल किया, माइनस किया, उसमें से बैलेंस आ गया चालीस हजार दो सौ पचहत्तर, दोनों साइड का टोटल हो गया fifty five thousand three hundred twenty five. Balance as per passbook, क्योंकि ध्यान से सुनो मेरी बात, डेबिट साइड का प्लस साइड का ज्यादा है तो ये फेवरेबल बैलेंस है। पासबुक का जो फेवरेबल बैलेंस होता है वो क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है। ध्यान रखना ये क्रेडिट बैलेंस है, या हम मेंशन कर देते हैं। क्लियर? तो स्टूडेंट्स ये थे हर टाइप के बैलेंसेस के साथ मैंने क्वेश्चन करवाए। वीडियो के जिस हिस्से में आपको क्लियर नहीं, जिस बैलेंस के साथ दोबारा उस हिस्से में जाकर देखें। जो भी मेथड आप अडॉप्ट करना चाहते हो उसको अडॉप्ट कीजिए। नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दीजिए अगर आपका कोई कंसर्न है, I will try to answer. इस चैनल पर ऑलरेडी बहुत सी वीडियोस हैं इकोनॉमिक्स, कॉमर्स और मोटिवेशनल कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, उनको देखिए, और बहुत सी आने वाली हैं, उनका भी इंतजार कीजिए। Till then thank you very much.